एक बार फिर से मेरे niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षकों के लिए एक राहत भरी खबर। आपको बता दें कि विद्यालय समय संचालन में एक बार फिर से होगा परिवर्तन और 9 से 4 विद्यालय चलेंगे। इसको लेकर शिक्षा मंत्री का आया बड़ा बयान। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। आपको बता दें कि अभी अभी यह खबर प्रसारित हुआ है कशिश न्यूज पर, शिक्षकों और बच्चों को हो रही है परेशानी टाइमिंग को लेकर। यहाँ पर आप देख रहे हैं, सरकार समीक्षा कर निकालेगी समाधान। यहाँ पर शिक्षा मंत्री का बयान है। शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर का आया बड़ा बयान। स्कूलों की टाइमिंग बढ़ाने पर बोले शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर यादव, शिक्षकों और बच्चों को हो रही है परेशानी, अभिभावकों को भी इससे परेशानी हो रही है। और अभी अभी आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल सिंह ने भी अपने Facebook पेज पर यह पोस्ट किया है कि एनसीएफ के अनुसार 23 घंटे ही विद्यालय चलने चाहिए, तो उसको भी हम आपको दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल सिंह का यह Facebook पेज है। इस पर उनके द्वारा यह पोस्ट किया गया है। 600 पेज के एनसीएफ 2023 के पेज नंबर 134 में अंकित निर्देश के मुताबिक बिहार में विद्यालय 9 से 3 बजे तक ही संचालित होने चाहिए। मतलब साफ है कि छात्र हित में 5 से 6 घंटे ही विद्यालय का संचालन करना है। हाल ही में जारी एनसीएफ का अध्ययन करने के बाद विगत चार दिनों के अंदर हम सभी माननीय को पत्र प्रेषित करते हुए सरकारी विद्यालय संचालन अवधि को पूर्वतः रखने का अनुरोध किए हैं और साक्ष्य भी समर्पित कर दिए हैं। तो आपको बता दें कि पूरी तरीका से यह क्लियर हो रहा है कि फिर से समय संचालन में, विद्यालय के समय संचालन में परिवर्तन होगा और पूर्व की भांति ही चलेगा विद्यालय। तो शिक्षकों के लिए यह एक राहत भरी खबर आ रही है। अब देखना है कि इसका परिवर्तन कब तक होता है, लेकिन जल्द ही इसका परिवर्तन होगा और पूर्व की भांति ही विद्यालयों का संचालन किया जाएगा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।